दुनिया भर के देशों ने अब विदेशों में जमा अपने सोने के भंडार को वापस मंगाना शुरू कर दिया है। इन्वेस्को के एक सर्वे में सामने आया है। ये सर्वे सेंट्रल बैंक्स और सौबरेन वेल्थ पंड्स के बीच कराया गया था। पिछले साल क्वानेंशल मार्केट में भारी गिरावट से सौबरेन मनी मैनेजर्स को भारी नुकसान हुआ था। उनका कहना है कि महंगाई और भूर अजनेतिक टेंशन के जल खत्म होने के आसार नहीं है। इसे देखते हुए मनी मैनेजर्स अपनी रणनीती में बदलाव करने पर विचार कर रहे हैं। इन्वेस्को ग्लोबल सौबरेन असिट मैनेजमेंट स्टेडी में 85 सौबरेन वेल्थ पंड्स और 57 सेंट्र साथे असेट्स फ्रीज होने के बाद 68 सेंट्रल बैंक बोल्ड रिजर्व को अपने देश में ही रख रहे हैं। जबकि 2020 में ऐसा करने वालों की तादात 50 परसेंट ली। जियो पॉलिटिकल वजाओं के साथ-साथ उभरते बाजारों में मिल रहे मौकों ने कुछ सेंट्र का अभी भी ये मानना है कि रिजर्व करंसी के तौर पर इसका कोई विकल नहीं है। केवल 18% मानते हैं कि चीन की करंसी युवान डॉलर को टक कर दे सकती है। जबकि पिछले साल 29% का मानना था कि युवान डॉलर को टक कर दे सकता है। अगर दुनिया के सामने मौजूद की बात की जाए तो 142 इंस्टिटूशन में से करीब 80% अगले दशक में जियो पॉलिटिकल टेंशन को सबसे बड़ा खत्रा मानते हैं। जबकि 83% में महंगाई को अगले ही साल में सबसे बड़ा खत्रा खरार दिया है। चीन को लेकर दुनिया भर के देशों में चिनता है जिसके चलते लगातार दूसरे साल भारत इंवेस्टमेंट के लिए सबसे आकरशक देश बना हुआ है। चीन के साथ ही बिटेन और इटली का भी आकरशन घट गया है। वही निवेश के लिहाज से इंफरस्ट्रक्चर को सबसे आकरशक असेट्स क्लास माना गया है। रिन झाले कि तो कि लिए मूश्य करशक असे आकरशक बेहा है।